सो गाइज, कल का दिन बहुत खास था क्योंकि कल वो दिन था जब सुप्रीम कोर्ट में सीबीएसई और सीआईएससीई बोर्ड दोनों ने अपने अपने मार्किंग स्कीम को जो है वहां पे उन्होंने रखा जजेस के सामने में और बताया कि किस तरह से बच्चे जो Class 12 के हैं उनका किस तरह से रिजल्ट डिक्लेयर होगा, मार्कशीट किस तरह से आएगा, ये सारा कुछ इसमें इन्होंने बताया। सब कुछ बढ़िया था गाइज। और देर शाम होते होते तक हमारे पास में अपडेट आया, सीबीएसई ने एक सर्कुलर जारी किया और लंबा चौड़ा सर्कुलर था, काफी लंबा चौड़ा, एवरीथिंग वाज फाइन। लेकिन अब एक बहुत बड़ा चीज हो गया है कि जिसमें कि हम सभी शॉक्ड हैं। क्या है वो चीज गाइज? यहां पर सीरियल नंबर 29 में इस सर्कुलर के मुताबिक यहां पे एक पॉलिसी जारी कर दिया गया है, पॉलिसी फॉर Private पत्राचार सेकंड चांस Compartment students. इनके लिए मतलब Private के लिए Students के लिए, private students, Compartment जो सेकंड चांस वाले Students थे उनके लिए और जो पत्राचार वाले Students थे इनके लिए एक जो है इंपॉर्टेंट अपडेट जारी कर दिया गया है। और वो अपडेट पढ़ करके नेचुरल है वी ऑल आर शॉक्ड, हम सभी शॉक्ड हैं। और शॉक्ड क्यों हैं, इसके पीछे रीजन है। रीजन ये है गाइज कि साफ साफ इस सर्कुलर के मुताबिक कह दिया गया है कि चाहे वो private students हो, पत्राचार के Students हो या फिर सेकंड चांस Compartment वाले Students हो, इन सभी Students को examination will be conducted by the board, examination conduct किया जाएगा। जैसे कि सीबीएसई के Class 12 वाले Students, बाद बाकी Students का या सीआईएससीई के Class 12 वाले Students का एग्जाम जो कैंसिल हुआ है, पीएम मोदी ने खुद कैंसिल किया था, इनके साथ वैसा नहीं होगा। इन तीनों कैटेगरी के Students जो हैं, Private, पत्राचार और सेकंड चांस Compartment, इन तीनों कैटेगरी के Students का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा जब कभी भी सिचुएशन कंड्यूसिव होगा, मतलब लेने लायक होगा, एग्जाम लेने लायक सिचुएशन होगा, उस समय ये ले लेंगे। मैंने पढ़ा और मैं शॉक्ड हो गया। मैं चाहता तो गाइज कल देर शाम भी आपको वीडियो दे सकता था, but I was consulting with my friends जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ में मैं बात कर रहा था, कुछ ऑफिशियल्स हैं उनसे मैंने बात करने की कोशिश की और समझने का कोशिश किया कि इसमें मुद्दा क्या है। गाइज उनका कहना है कि भाई मामला जो है ये मामला है कि इन बच्चों के एग्जाम्स नहीं हुए हैं, ठीक है, जहां तक Private वाले बच्चे हैं या पत्राचार वाले बच्चे हैं इनके एग्जाम्स नहीं हुए तो इनको मार्क्स कैसे देंगे। सेकंड चांस Compartment वाले बच्चे जहां तक हैं उनके बारे में कहा गया कि सर ये तो आ, किसी ना किसी सब्जेक्ट में फेल हुए हैं ना, इनका Compartment आया है ना, तो इनका मार्क्स कैसे दिया जाएगा। मतलब अपने आप को किसी ना किसी तरीके से फुल प्रूफ करने का कोशिश किया गया सीबीएसई बोर्ड के द्वारा।
And I am shocked. So students, an exciting update coming up from Unacademy. Vipul Goyal, the famous comedian actor जो कि IIT Bombay से हैं, साथ ही साथ इन्होंने IIT JEE को क्रैक भी किया था। So he is going to guide you all कि कैसे इन्होंने IIT JEE को क्रैक किया। So don't forget to attend his special classes on 19th and 26 June at 7 PM. So enroll now और यूज कीजिए मेरे रेफरल कोड VISHALKR को। और साथ ही अब आपके लिए गोल्डन चांस है क्योंकि India's biggest weekly scholarship test for IIT JEE aspirants Unacademy Combat is once again back on every Sundays at 11 a.m. तो अब दीजिए अपने प्रिपरेशन को एक एज, यूज कीजिए मेरे रेफरल कोड VISHALKR को और Enroll कीजिए बिल्कुल फ्री में और जीतिए मौका स्कॉलरशिप जीतने का worth rupees more than 4 crore. This contest is packed with real time rankings. Be ready to face challenging questions. सबसे खास बात यह कि इसमें आपको मौका मिलेगा फ्री अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन जीतने का। इस अनअकैडमी कॉन्टेस्ट के दौरान ना सिर्फ आप रिवाइज करेंगे बल्कि आप करेंगे प्रैक्टिस भी, साथ ही जीतेंगे अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन भी। So guys, what are you waiting for? Enroll yourself now. For more details, go to the link in description. Seriously, अभी मैं आपको बता दूं इनके एग्जाम कब होंगे इसका भी कोई जानकारी नहीं है। लास्ट लाइन है इस, आ, इस सर्कुलर का, लास्ट लाइन इस 29 सीरियल नंबर 29 पॉइंट का है। The details will be notified in due course, मतलब जल्द ही जब भी समय होगा तब बताया जाएगा कि एग्जाम्स कब लिए जाएंगे। भाई क्या जरूरत है यार, मेरा एक चीज समझ में नहीं आ रहा है, क्या जरूरत है, अ, बच्चों को लटकाने का? क्या पेंडेमिक सिचुएशन ओवर हो गया? हमारा एक सिंपल सा सवाल है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है मेरा सीबीएसई ऑफिशियल से, एक्सपर्ट कमेटी से, कि भाई आप ये भी तो कर सकते थे ना कि आप, अ, इन Students को कोई प्रोजेक्ट वर्क दे देते, असाइनमेंट दे देते। क्या ये ऐसा नहीं किया जा सकता था? आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, एम आई सेइंग रॉन्ग? रॉन्ग? अगर क्या मैं गलत कह रहा हूं? अगर मैं सही कह रहा हूं तो आप लोग लिखो कि क्या आप असाइनमेंट करने के लिए तैयार नहीं होते? कोई प्रोजेक्ट वर्क नहीं दिया जा सकता था? क्या इसे रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट केस नहीं माना जा सकता? क्या दूसरे स्टेट बोर्ड्स में ऐसा नहीं हो रहा है? यूपी बोर्ड के लिए, यूपी बोर्ड में क्या ऐसी चीजें नहीं की जा रही हैं? I am surprised. एक तरफ एक चीज क्या निकल के आता है, प्राइम मिनिस्टर मोदी कब अनाउंसमेंट करते हैं कि भाई Class 12 एग्जाम कैंसिल हो गए, उसके बावजूद भी तमाम पूरे देश भर में अगर हम बात करें तो मतलब डिसीजन लेने में स्टेट्स इतना टाइम लेते हैं कि क्या कहा जाए। जबकि भाई सीधा सा बात है, प्राइम मिनिस्टर मोदी खुद आकर के कह रहे हैं, भारत का प्रधानमंत्री आके कह रहा है कि भाई सिचुएशन सही नहीं है, पेंडेमिक सिचुएशन बहुत वर्स्ट है, एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जा सकता, इसलिए हम भारत के सबसे बड़े बोर्ड का एग्जाम कैंसिल कर रहे हैं, सीबीएसई और सीआईएससीई दोनों बोर्ड कैंसिल। लेकिन उसके बावजूद भी स्टेट बोर्ड्स अपना टाइम लेते हैं। अभी भी चार चार स्टेट बोर्ड जो हैं वो अभी भी still they are taking time. Andhra Pradesh का ले लीजिए आप, त्रिपुरा ले लीजिए, आसाम ले लीजिए, still they are thinking. Oh my God, क्या कर रहे हो यार आप लोग? क्या Students को हम रिलैक्स रिलीव नहीं कर सकते?
गाइज इस पे अभी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम इसमें जो नेसेसरी एक्शंस हैं वो हम सभी जरूर लेंगे। बस आप लोग साथ दो, जो कुछ हो सकेगा हम लोग जरूर करेंगे। क्लास टेंथ वाले में भी हमने लंबी लड़ाई लड़ी थी, ट्वेल्थ वाले में भी हमने लंबी लड़ाई लड़ी, और आप सबके साथ के वजह से हम लोग ये कर पाए जो कुछ भी आज हम लोगों ने विक्ट्री हासिल किया। लेकिन अभी हमारी लड़ाई अधूरी है, हमारी खुशी अधूरी है, जब तक कि हम अपने Compartment वाले या Private या पत्राचार वाले Students को नहीं कर देते। क्या एनआईएस में सपोर्ट नहीं मिला? मेरा ये एक सवाल, ये थर्टीन मेंबर जो कमेटी है इनसे सवाल है कि भाई क्या एनआईएस वाले में सवा, आ, क्या हेल्प नहीं किया गया? आप असाइनमेंट दे दो, प्रोजेक्ट वर्क दे दो। अभी थर्ड वेव का आने का खतरा है, लीगल एक्सपर्ट्स कह सकते हैं, तमाम जो स्टेट्स हैं वो तैयारियों में लगे हुए हैं इस तरह की तैयारियों में कि अगर कब भगवान ना करे, अगर जैसा डॉक्टर्स कह रहे हैं कि भाई बच्चों पे इफेक्ट आ सकता है, तो उसके अकॉर्डिंगली मेडिकल प्रिपरेशंस की जा रही हैं, और हम एक तरफ फिर बच्चों को मौत के मुंह में भेजने की तैयारियों में लगे हुए हैं। I don't think so कि ऐसा होना चाहिए था। प्रॉम्प्ट एक्शन लेते हुए इन सभी Students को हेल्प किया जाना चाहिए। तो गाइस कमेंट सेक्शन में प्लीज लिखो, sir we are united, we are together, हम एक साथ हैं, ये जरूर लिखना मत भूलिएगा। और हम लगातार आपके लिए बने रहेंगे। Please stay tuned with us. मैं आपके लिए, हमारी टीम, मैं मेरी टीम पूरी की पूरी आपके साथ लगी रहेगी, चिंता नहीं है। हम जो कुछ कर सकते हैं वो जरूर करेंगे। बने रहिए मेरे साथ में। This is all from my side. जय हिंद, जय भारत।